Nai Bahu Ne Banae Pahli Rasoi Me Pakvan. सुनो, मेरे दोनों हाथों पर दूल्हा दुल्हन का बढ़िया सा डिजाइन बनाना और हाँ, मेरे सागर का नाम जरूर लिखना। जी मैडम जी, मैं एकदम अच्छी मेहंदी लगाऊंगी। मैडम जी एक बात बोलूं, आपके होने वाले पति ना बड़े खुश नसीब हैं जो उन्हें आप जितनी खूबसूरत और इतने बड़े महलों में रहने वाली लड़की दुल्हन के रूप में मिलने जा रही है। वैसे मैडम जी, आपके होने वाले पति भी बड़े साहब होंगे ना, वैसे वो करते क्या हैं?
वो बहुत बड़े बिजनेसमैन है, हमारी ही तरह बहुत ही आलीशान बड़ा घर द्वार है उनका भी।
ये सुनकर सिया अपने पिता की ओर देखकर कहती है, जी नहीं, मेरे होने वाले पति एक राजमिस्त्री हैं और मेरे होने वाले ससुराल वाले भी गरीब हैं। ये सुनकर गरीब मेहंदी वाली ने कहा, मैडम जी, इतने बड़े महलों की बेटी होकर भी किसी एक गरीब का हाथ थामने के लिए बड़ी हिम्मत लगती है, भगवान आपकी जोड़ी बनाए रखे। ये कहकर मेहंदी वाली सिया के हाथों पर मेहंदी लगाने लगती है। सिया जितने अमीर घराने की बेटी है, सागर उतने ही गरीब परिवार का बेटा था, जिसमें उसके बूढ़े माँ बाप, बहन, भाभी और उसकी बच्ची थी। सिया की मुलाकात कुछ एक साल पहले सागर से हुई और उसका मददगार स्वभाव देखकर ही सिया उसे अपना दिल दे बैठी। हालांकि उसके पिता दशरथ पहले तो इस शादी के बिल्कुल खिलाफ थे, मगर मालिनी के समझाने पर वो मान गए। तभी सिया की माँ एक चांदी की महंगी थाली में ढेरों पकवान सजाए आई। सिया बेटी, देख मैंने तेरी पसंद के पकवान बनाए हैं, रसमलाई, शाही टुकड़ा, रस भरे मालपुए, ये तुझे भाते हैं ना? हाँ माँ, मुझे ये रस भरे मालपुए खिलाओ ना, बहुत भूख लगी है। मालिनी सिया को अपने हाथों से मालपुए खिलाती हुई भराए मन से कहती है, खा ले मेरी बच्ची, जाने दोबारा तुझे अपने हाथों से खिलाने का मौका मुझे मिले ना मिले। <laughs> मालिनी को रोता देखकर सिया का मन भी भर आता है। माँ, तुम तो ऐसे रो रही हो जैसे मैं ससुराल नहीं सात समंदर पार जा रही हूँ। मगर आज तू विदा जो हो जाएगी, जी भर कर खा ले मेरी बच्ची, पता नहीं तेरे गरीब ससुराल में तुझे ये सब खाने को मिलेगा भी कि नहीं। थोड़ी देर में गरीब सुलोचना और गिरधारी अपने परिवार के साथ सागर की बारात लेकर बैंक्वेट हॉल में पहुंचते हैं। उनके साधारण से पुराने कपड़े देखकर दशरथ सिंघानिया चिढ़कर उन्हें बहुत सुनाता है।
जी नमस्ते समधी जी। ये कैसे गए गुजरे कपड़े पहने हैं आप सबने? कपड़े नहीं थे तो बता देते, शादी का सारा खर्चा तो उठा ही रहे हैं, हम कपड़े भी खरीद कर भिजवा देते।
अजी ये हमारी बेटी के होने वाले ससुराल वाले हैं, ये क्या बोल रही हैं?
मुझे बोलने दो मालिनी, पता नहीं सिया किन गरीबों के घर जा रही है और जीवन साथी भी किसे चुन लिया है।
दशरथ सिंघानिया सिया के गरीब ससुराल वालों को उनकी गरीबी के लिए बहुत सुनाता है। तभी सागर और सिया की शादी हो जाती है और जैसे ही दोनों आशीर्वाद लेने आते हैं, सिया सब सुन लेती है।
पापा, आपने मेरे भगवान समान सास ससुर की बेइज्जती करके अच्छा नहीं किया। आपका महलों सा घर आपको मुबारक हो, लेकिन मैं आपके घर द्वार में मुड़कर नहीं आऊंगी। <laughs> चलती हूँ माँ, खुश रहे मेरी बच्ची। और सिया विदा होकर ससुराल आ जाती है, जो कि एक झोपड़ी था, जहां सुलोचना स्वागत करती है। आओ नई दुल्हन, इस गरीब कुटिया में तुम्हारा स्वागत है। फिर जैसे सिया गृह प्रवेश करती है, उसकी गरीब जेठानी और ननद सुधा और कोमल उस पर फूल बरसाती हैं। इस गरीब घर में स्वागत है नहीं भाभी, आप तो महलों की बेटी हैं, इसलिए हमने फूलों से आपका स्वागत किया है, मगर हैं तो हम गरीब ही ना। <laughs> अरे जिसके पास इतना प्यार करने वाले ससुराल वाले हों, वो गरीब बहू बड़े दिलदार कहलाती है। और ये कुटिया भी मुझे मेरे महलों से प्यारी है। ऐसे ही रात बीत जाती है। अगले दिन नई बहू सारा काम करके रसोई में आती है, जहां सब डिब्बे एकदम खाली थे। हे भगवान, रसोई में तो अन्न का एक भी दाना नहीं। क्या बनाऊं मेरी पहली रसोई में? माँ जी के पास जाती हूँ। जैसे ही सिया रसोई से बाहर आती है तो अपने ससुराल वालों को चिंता में देखती है। पता नहीं नई दुल्हन क्या सोचेगी, हमारे लिए सारे राशन के डिब्बे खाली हैं।
हाँ भाग्यवान, ईश्वर भी क्या खूब परीक्षा ले रहा है। सवेरे ही गाजे बाजे वाले को पैसे दे आया, अब एक रुपया नहीं। सोचा था नई बहू से पहली रसोई में अपने मनपसंद का मालपुआ और गुजिया पकवान बनवाऊंगा।
अजी मैंने भी सोचा था कि पकवान में नई बहू के हाथों बनी नरम नरम पूरी कचौरी खाऊंगी। मुझे तो गुलाब जामुन और रसमलाई खानी थी भाभी के हाथों की, और दही भल्ले भी। सब एकाएक अपनी पसंद बयां कर रहे थे, तभी गुड़िया ने कहा,
माँ, आपका भी तो मटर पनीर और पूरी खाने का मन था, और मैं तो ताती के हाथ से बने गरम गरम जलेबी और नान रोटी खाऊंगी। आज तो हमारे घर पकवान बनेगा, नई ताती जो आई है।
दरवाजे से गुड़िया के चेहरे की खुशी देखकर सिया की आंखों से आंसू छलक गए। सबके मन में पकवान खाने में कितनी आस है। ये नई बहू अपने गरीब ससुराल वालों के लिए पहली रसोई में पकवान जरूर बनाएगी। सिया अपने पर्स में से पैसे निकालकर रसोई के पीछे से एक कच्चे दरवाजे से दुकान पर जाकर पकवान बनाने का सामान ले आती है। आटा, तेल, घी, सूजी, मैदा, दूध, चीनी, पनीर, काजू, बादाम सब हो गया। एक तरफ मटर पनीर बना लेती हूँ और एक तरफ रसमलाई के लिए दूध तैयार कर लेती हूँ। इतने पूरी का आटा भी मल लूंगी। इसी के साथ महलों की बेटी अपने गरीब ससुराल में संघर्ष उठाकर पकवान बनाने लगती है। तभी गरीब ससुर ललचाते हुए बोला,
अरे, ये पकवानों की खुशबू कहाँ से आ रही है? जैसे कोई शुद्ध देसी घी में पकवान बना रहा हो।
अजी आ रही होगी किसी के घर से। इतने में नई बहू रसोई से पकवान सजा कर लाती है। माँ जी, बाबूजी, सुधा दीदी, कोमल, देखो मैंने अपने प्यारे ससुराल वालों के लिए पहली रसोई में पकवान बनाए हैं। पकवान देखकर उन गरीबों की आंखों में आंसू भर आए। बहू, इतने पकवान बनाने के लिए पैसे कहाँ से आए? माँ जी, मुझे शादी में लोगों से जो लिफाफे मिले थे ना, उन्हीं में से।
तूने अपने पैसे हमें पकवान खिलाने के लिए खर्च कर दिए बहू।
बाबूजी, पैसे तो फिर आ जाएंगे, मगर परिवार को खुशी देने का मौका भाग्य से मिलता है। खाकर बताइए ना बाबूजी, आपकी नई बहू ने मालपुए और गुजिया कैसे बनाए हैं। सिया सबकी थाली में पकवान परोसती है, जिसे खाकर गरीब ससुराल वाले बहुत खुश हुए।
बहुत ही गजब की गुजिया और मालपुआ बनाए हैं बहू। आहा।
भाभी, दही बल्ले बहुत ही खट्टे और स्वादिष्ट बने हैं। सुधा दीदी, मटर पनीर और पूरी कैसे बने हैं? तभी विधवा सुधा ने सारा दुख भुलाकर मुस्कुराकर कहा, बहुत ही बढ़िया पकवान बनाए हैं तुमने देवरानी जी। आज तुमने अपने गरीब ससुराल वालों को पकवान खिलाकर जो खुशी दी है वो बहुत बड़ी है। तभी सागर भी आ जाता है और सिया उसे भी अपनी पहली रसोई में बनाए पकवान खिलाती है।
शुक्रिया सिया, आज तुम्हारी वजह से मेरा परिवार पकवान खा सका है, वरना जब से मोहन भैया गए हैं मैं दो वक्त की रोटी से ज्यादा कमा ही नहीं पाया।
कोई बात नहीं जी, अब मैं आ गई हूँ ना, सब ठीक हो जाएगा। माँ जी, बाबूजी, मैं सोच रही हूँ पकवान की एक दुकान खोलने को, अच्छा लगेगा, लोग भी मेरे बनाए पकवान से भारतीय खान पान और संस्कृति से जुड़ पाएंगे। जरूर हमने पिछले जन्म में बहुत अच्छे कर्म किए होंगे जो ऐसी लक्ष्मी जैसी बहू मिली है। हमें कोई आपत्ति नहीं बहू। इसके बाद पैसे लगाकर सिया तरह तरह के मीठे और नमकीन पकवान बनाकर बेचने लगती है, जिसमें उसकी ननद जेठानी भी उसका साथ देती है। थोड़े दिन में कोमल का रिश्ता भी लग जाता है। नहीं बहू, कोमल को अपने जैसा मीठे पकवान बनाना सिखा दे। जी माँ जी। सिया कोमल को पकवान बनाना सिखाती है। भाभी जरा खाकर बताओ ना कैसे बनाए हैं मैंने पकवान। तभी पकवानों का जला हाल देखकर सिया हंसी। <laughs> अरे मेरी ननद रानी, ये पकवान खाने लायक बचे कहाँ हैं? पूरी कचौरी जल गई है और रसमलाई का दूध जल गया है और मालपुए तो कच्चे रह गए हैं। भाभी, मैं आपकी तरह कभी पकवान नहीं बना पाऊंगी। ये कहते हुए कोमल उदास हो जाती है। कोमल, पकवान बनाने के लिए बस हमें अपना ध्यान चूल्हे की आंच और कढ़ाई पर रखना होता है और पूरी मालपुए या गुजिया को डीप फ्राई करते हैं। बाकी सब्जी में तो मसालों का खेल होता है और मिठाई में दूध का। नई बहू के बारीकी से समझाने पर कोमल बहुत अच्छे पकवान बनाने लगी और धूमधाम से उसकी शादी हो गई। सिया भी अपने गरीब ससुराल के घर द्वार में खुश है। उसके पकवान में मिठास भरे स्वाद के लिए लोग उसके पास पकवान खाने के लिए खूब आते हैं, जिससे कि उनकी गरीबी भी मिट जाती है।